नमस्कार, आदाब साथियों, आप सभी का एक बार फिर से मेरे YouTube चैनल सरकारी स्कूल एक पहल में बहुत बहुत स्वागत है। आज के हम इस वीडियो में Youth and Eco Club क्या है, इसका गठन हम कैसे करते हैं, गठन की क्या प्रक्रिया है, इसके बारे में जानेंगे। साथ ही Youth and eco club के द्वारा कौन-कौन सी गतिविधियां कराई जाती हैं, इसके बारे में हम विस्तार से इस वीडियो में चर्चा करेंगे। अगर आपने मेरे चैनल सरकारी स्कूल एक पहल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें तथा बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाले हर एक वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Facebook और Instagram के पेज को लाइक करें, Twitter पर हमें फॉलो करें। यूथ क्लब क्या है? यूथ क्लब के तहत बच्चों में जीवन जीने का कौशल, आत्मसम्मान एवं आत्मविश्वास विकसित करने तथा तनाव, भय एवं संकोच जैसे मनोविकारों को दूर कर सोच में लचीलापन विकसित करना ही यूथ क्लब का प्रमुख उद्देश्य है। Eco Club क्या है? Eco Club के तहत बच्चों को अपने आसपास के पर्यावरण एवं जैव विविधता के प्रति जागरूक एवं संवेदनशील बनाने तथा पर्यावरण गतिविधियों एवं प्रोजेक्ट्स पर कार्य करने के लिए प्रत्येक राजकीय स्कूल में Eco Club एवं यूथ क्लब की स्थापना अनिवार्य रूप से की जाती है। यूथ एवं Eco Club के गठन की प्रक्रिया। प्रत्येक विद्यालय में यूथ एवं Eco Club के तहत प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालय की कक्षाओं के विद्यार्थियों के लिए पांच सदन का गठन किया जाएगा। इनके नाम क्रमशः पृथ्वी, जल, वायु, आकाश एवं अग्नि होंगे। विद्यालय के प्रधानाध्यापक यूथ एवं Eco Club के प्रभारी अधिकारी होंगे। विद्यालय के प्रधानाध्यापक प्रभारी अधिकारी की भूमिका में होंगे। ये भूमिका सहायक, मार्गदर्शक एवं कार्यक्रम के लिए सुविधा उपलब्ध कराने वाले प्रमुख के रूप में जाने जाएंगे। विद्यालयों में यूथ एवं Eco Club की गतिविधियों को संचालित करने की समस्त जिम्मेदारी संस्था प्रधान या प्रधानाध्यापक को होगी। विद्यालय के प्रधानाध्यापक द्वारा विद्यालय के प्रत्येक शिक्षक को सदन का प्रभार दिया जाएगा। विद्यालय में शिक्षकों की संख्या सदन की संख्या से अधिक होने की स्थिति में कुछ सदनों के लिए एक से अधिक प्रभारी शिक्षक बनाए जाएंगे। विद्यालय में सदन की कम शिक्षक होने के स्थिति में कुछ शिक्षकों को एक से अधिक हाउस का प्रभारी बनाया जा सकता है।
वरिष्ठता के आधार पर वरिष्ठ शिक्षकों को अधिक सदन का प्रभार दिया जा सकता है। विद्यालय के प्रत्येक कक्षा के विद्यार्थियों को पांच भागों में विभाजित कर प्रत्येक भाग के विद्यार्थियों को एक सदन के नाम से संबोधित किया जाएगा। इस प्रकार स्कूल की कक्षाओं के पांच सदनों में सभी कक्षाओं के विद्यार्थियों का समान संख्या में प्रतिनिधित्व हो सकेगा। यही प्रक्रिया आपको प्रारंभिक और माध्यमिक विद्यालयों में की जाएगी और सदन का गठन किया जाएगा। इस प्रकार प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालयों में यूथ एवं Eco Club के तहत पांच सदन कार्य करेंगे। ध्यान देने योग्य बातें, विद्यालय में न्यू एडमिशन वाले छात्रों को जिस सदन का सदस्य बनाया जाएगा, विद्यालय के लास्ट क्लास तक उसी सदन का वो छात्र सदस्य रहेगा। प्रत्येक सदन की गतिविधि को प्रभारी शिक्षक शिक्षकों के द्वारा संचालित करवाया जाएगा। प्रत्येक सदन में सभी विद्यार्थियों का स्तर समान होगा। विद्यार्थियों में वरिष्ठता एवं जूनियर जैसी व्यवस्था को विकसित नहीं करना है। सदन की गतिविधियों को संचालित करने में विद्यार्थियों का सक्रिय सहयोग लिया जाएगा। अच्छा प्रदर्शन करने वाले बच्चों को प्रोत्साहित किया जाएगा एवं प्रत्येक बच्चे को सामान्य रूप से अवसर प्रदान किया जाएगा। पांच मूल तत्वों आधारित नामों में से जिस नाम तत्व से संबंधित सदन में विद्यार्थियों को प्रवेश मिला है, उस सदन के नाम के अनुरूप विषय पर विद्यार्थियों के लिए भाषण, निबंध लेखन, पत्र लेखन, पोस्टर बनवाना, साहित्यिक एवं सांस्कृतिक गतिविधियां आयोजित करवाई जाएंगी। सदस्य विद्यार्थियों को उनके स्वयं के नाम के अर्थ को समझाते हुए उसे सदन के नाम के परिप्रेक्ष्य में संबद्ध करने का प्रयास करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। साथ ही प्रत्येक विद्यार्थियों को सदन के नाम की महत्वता को बतलाते हुए इस नाम की अन्य विषयों को संबद्धता को इंटरनेट, पत्र पत्रिकाओं इत्यादि स्रोतों से विस्तृत जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रेरित किया जाएगा। इससे बच्चों के ज्ञान में वृद्धि होगी तथा वे अपने सदन के नाम को समग्र रूप से समझ सकेंगे और अन्य विषयों को संबद्ध कर सकेंगे। प्रत्येक सदन में यूथ एवं Eco Club की समस्त गतिविधियां आयोजित की जाएंगी। यह गतिविधियां प्रभारी शिक्षक शिक्षकों के निर्देशन में संचालित किए जाएंगे। समस्त शिक्षकों को यूथ एवं Eco Club की गतिविधियों में भाग लेने हेतु प्रोत्साहित किया जाएगा।
समय समय पर प्रारंभिक शिक्षा के विद्यार्थियों के पांच सदनों के मध्य यूथ एवं Eco Club की गतिविधियों की प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी एवं विद्यार्थियों को प्रोत्साहित करने के लिए पुरस्कृत भी किया जाएगा। यूथ एवं Eco Club की गतिविधियों में अच्छा प्रदर्शन करने वाले विद्यार्थियों से बाल संसद की बैठक के दौरान गतिविधि को प्रदर्शन कराया जाएगा। विद्यार्थियों के दैनिक उपस्थिति रजिस्टर में विद्यार्थी के नाम के सम्मुख उनके सदन का नाम भी अंकित किया जाए ताकि विद्यार्थियों को सदन के नाम से भी पहचाना जा सके। प्रत्येक प्रारंभिक एवं माध्यमिक विद्यालयों के प्रत्येक सदन का रजिस्टर संधारित किया जाए। रजिस्टर के मुख्य पृष्ठ पर यूथ एवं Eco Club तथा सदन का नाम अंकित रहेगा। रजिस्टर में सदन के विद्यार्थियों के नाम व कक्षा अंकित रहेगी। साथ ही प्रत्येक विद्यार्थियों की रुचि की गतिविधि अंकित की जाएगी। आयोजित की गई प्रत्येक गतिविधि का संक्षिप्त विवरण, दिनांक तथा आयोजन की समयावधि अंकित कर नोडल अधिकारी व संस्था प्रधान द्वारा प्रमाणित किया जाएगा। रजिस्टर में गतिविधि में व्यय राशि का विवरण संधारित भी किया जाएगा। यूथ क्लब की गतिविधियाँ। यूथ क्लब की गतिविधियों में समस्त खेल व शारीरिक गतिविधियाँ, योग, ड्रामा, वाद विवाद, संगीत, कला एवं सांस्कृतिक गतिविधियाँ एवं रीडिंग गतिविधियाँ आदि शामिल हैं। Eco Club की गतिविधियाँ। Eco Club के गतिविधियों में पर्यावरण, जैव विविधता, जलवायु, पोषण, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता के प्रति बच्चों में जागरूकता लाने वाले कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। प्रदर्शनी, पेंटिंग, लेखन, वृक्षारोपण, पर्यावरण एवं स्वास्थ्य पर आधारित चलचित्र का प्रदर्शन, अभिभावकों व सेवानिवृत्त एवं सेवारत राजकीय अधिकारी, शिक्षक, डॉक्टर, कोच, पर्यावरण के लिए काम करने वाले व्यक्तियों से वार्ता का आयोजन किया जाएगा। सभी बच्चों के स्वास्थ्य की जांच में सहयोग प्रदान किया जाएगा। इसके अंतर्गत सभी बच्चों की लंबाई, वजन, शारीरिक बीमारी का रिकॉर्ड विद्यार्थी उपस्थिति रजिस्टर में संधारित किया जाएगा। विद्यालय में आयोजित सभी प्रकार के स्वास्थ्य कार्यक्रमों में सहयोग प्रदान किया जाएगा। प्रत्येक माह के अंतिम दिवस को विद्यालय में स्वच्छता कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा, जिसमें विद्यालय परिसर एवं कक्षा कक्षों की साफ सफाई, ठोस कचरा निस्तारण, जल निकास एवं पानी की टंकियों की साफ सफाई सामूहिक रूप से शिक्षकों के निर्देशन में की जाएंगी। सप्ताह में एक बार चेतना सत्र के दौरान सभी बच्चों की शारीरिक स्वच्छता जैसे नाखून, स्नान, सिर के बालों, दांतों, यूनिफॉर्म, जूते मोजों इत्यादि की साफ सफाई की जांच की जाएगी एवं बच्चों को शारीरिक स्वच्छता के प्रति जागरूक किया जाएगा। जल संरक्षण से संबंधित गतिविधियां आयोजित की जाएंगी। अपने आसपास के लोगों को जल संरक्षण के प्रति जागरूक भी करने को कहा जाएगा। जल संरक्षण के प्रति आयोजित होने वाले जल शक्ति अभियान के अंतर्गत सभी स्कूलों के Eco Club द्वारा जल संरक्षण के प्रचार प्रसार के आयोजन कराए जाएंगे। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक, कमेंट और शेयर करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आने वाले हर एक वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। Facebook और Instagram के पेज को लाइक करें, Twitter पर हमें फॉलो करें। जय हिंद, जय भारत।